जैसे हम कई बार महिलाओं और पुरुशों के बीच की समानता को लेकर बात करते हैं ठीक वैसे ही अब खेलों के अंतरा स्टेसंस था वर्ल्ड एथलीट ने ट्रांसजेंडर महिलाओं को ट्रेक एंड फील्ड के खेल में हिस्सा लेने के उपर रोक लगा दी है साथ ही फिना यानि इंट्रनेशनल स्विमिंग फेडरेशन के तर्ज पर ये फैसला किया गया है दरसल फिना एक इंट्रनेशनल तेरा तीस संस्था है पिछले साल 2022 जून महीने में ही फिना ने ट्रांसजेंडर महिलाओं को स्विमिंग में हिस्सा लेने पर रोक लगा दी थी और अब कुछ महतपोर्ण तत्यों को देखते हुए ट्रांसजेंडर एथलीटों पर इंतरास्टे टूर्नमेंट में भाग लेने पर भी रोक लगा जैसे पुरुष और महिला अथलीचों के लिए वर्गी करण के रूल होते हैं इसी वर्गी करण को नजर में रखते हुए यह नए नियम बनाए गए हैं इसके पीछे बड़ी वजा ये भी रही कि जब वेट लिफ्टर लॉरेल हबाड ने साल 2013 में महिलाओं के 87 kg वर्ग मे हिस्साल इसईबाद ने हॉर्मों रिप्लेसिमेंट थैरिपी का सहारा लिया था इस फेर्पी लेने के बाद से ही वो पुरुष वर्ग के जाए महिला वर्ग में खेलने लगी वो लगातार बड़ी ही आसानी से बड़े बड़े रिकॉर्ड तोड़ने लगी और अब ट्रांसजेंडर 31 मार्च साल 2023 के बाद से महिला प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं ले पाएंगे